bageshwar dham के पीठाधीश्वर dhirendra_shastri को लेकर कोई ना कोई विवाद सामने आ रहा है। अब खबर सामने आ रही है कि bageshwar dham के पंडित dhirendra_shastri का कनेक्शन गैंगस्टर lawrence bishnoi से है। इसका खुलासा खुद bageshwar dham के सेवा समिति के सदस्य नितेंद्र चौबे ने किया है।
इन सब से जान का खतरा है। धीरेन्द्र कृष्ण गर्ग के जो सेवादार हैं नितेंद्र चौबे, उनके द्वारा कहा गया कि इनकी पहुंच बहुत ऊंची है, आपको पता नहीं है क्या lawrence bishnoi से भी इनके संबंध है।
दरअसल bageshwar dham के मंच संचालक और bageshwar dham सेवा समिति के सदस्य नितेंद्र चौबे ने हिंदू महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नितिन कुमार उपाध्याय को गैंगस्टर lawrence bishnoi से मरवाने की धमकी दी। हिंदू महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नितिन कुमार उपाध्याय और उनकी पत्नी अर्चना उपाध्याय लगातार dhirendra_shastri के लोगों पर आरोप लगा रही हैं। तो पहले सुनिए कि अर्चना उपाध्याय ने इस पर क्या कुछ कहा है।
9 मई को मेरे घर जो अपराधी dhirendra krishna shastri द्वारा भेजे गए थे, उनके ऊपर हमने एफआईआर की थी, जिसमें पुलिस ने एक महीने बाद डकैती की धारा उनके ऊपर लगाई। उसके बाद पुलिस के भी हाथ बंधे हुए हैं, या किसी के दबाव में, या कहो dhirendra_shastri जी के दबाव में आकर पुलिस ने उनके ऊपर डकैती की धारा तो लगाई, लेकिन आज तक वो अरेस्ट नहीं हुए और आज़ादी से घूम रहे हैं। और ये जांच को सीबीआई को ट्रांसफर की जाए, क्योंकि 10-15 करोड़ के ऊपर का मामला है, जो कि bageshwar dham समिति का ये अध्यक्ष है। ये समिति रजिस्टर्ड नहीं है और बिना रजिस्टर्ड समिति के लोगों से इसने चंदा कैसे लिया। इन सब बातों को लेकर हम हाई कोर्ट गए। हाई कोर्ट में मोलेस्टेशन की धारा को नहीं लगाया गया और इसी मैं सम्मान करती हूँ हाई कोर्ट का, और इसी बात को लेकर मैं सुप्रीम कोर्ट जाना चाहती हूँ। मैं वहाँ का दरवाज़ा खटखट।
पहले आपको पूरा मामला बताते हैं कि आखिरकार पूरा मामला है क्या। दरअसल हिंदू महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नितिन कुमार का आरोप है कि dhirendra_shastri के लोग 9 मई को नितिन कुमार के घर में घुसकर मारपीट की। साथ ही bageshwar dham समिति महाराष्ट्र के पदाधिकारी ने कहा है कि छतरपुर के bageshwar dham में कन्या विवाह के नाम पर जो 10 से 15 करोड़ रुपए समिति ने सहायता राशि ली है, इस राशि को लेने का आरोप नितिन कुमार उपाध्याय अपने ऊपर ले ले। जब नितिन कुमार उपाध्याय ने मना किया तो 10 से 12 लोगों ने उनके साथ मारपीट की और घर में रखी नकदी लूट कर ली गई, जिसे लेकर हिंदू महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ने इस मामले को लेकर मुंबई हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन अभी तक उन्हें न्याय नहीं मिला है। और लगातार पंडित dhirendra_shastri के लोग हिंदू महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष को केस वापस लेने के लिए धमका रहे हैं कि अगर उन्होंने केस वापस नहीं लिया तो उन्हें जान से मार दिया जाएगा। वहीं अगर हिंदू महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष को न्याय नहीं मिलता है तो वो न्याय के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे।
Latest, इन्वेस्टिगेटिव और इन डेप्थ खबरें देखने के लिए ज्वाइन कीजिए द सूत्र का व्हाट्सएप चैनल, सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल, लाइक कीजिए फेसबुक पेज और पढ़ते रहिए वेबसाइट www.thesutra.com।